Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel. So friends, this video is very important for all of you क्योंकि आज की इस वीडियो में there is a good news for freshers batch. पर आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है, हम आप सभी के लिए एफर्ट्स लगा रहे हैं वीडियोस बनाने के लिए, इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप सभी को टाइम टू टाइम प्रोवाइड कर रहे हैं। प्लीज़ वीडियो को ज़रूर से लाइक एंड शेयर कीजिए जिससे कि ज़्यादा मैक्सिमम कैंडिडेट्स को अपडेट के बारे में पता चले। कॉग्निजेंट की जेंसी एग्जाम का मेल अभी तक नहीं आया है। ज्वाइनिंग ऑन बोर्डिंग अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। मैंने मेंशन करा है good news for freshers batch, process started in batches phases wise and MNC की ऑन बोर्डिंग स्टार्ट हो चुकी है। नवंबर से दिसंबर फेज में आने के कितने चांसेस है आज की इस वीडियो में चेक करेंगे। Let's start the video. Before starting channel पे इंपॉर्टेंट वीडियो है जरूर से देख लीजिएगा। हमारा मेन टॉपिक जो है आज की इस वीडियो का वो ये है, ठीक है, आप देख लीजिए जेंसी का एग्जाम मेल रिसीव नहीं हुआ है। कोई प्रोसेस है क्या टेस्ट मेल के पहले? इन्फोसिस का फर्स्ट डे ऑफ ज्वाइनिंग है कल के दिन, कैपजेमिनी विप्रो रिमेनिंग ज्वाइनिंग और गुड न्यूज़ है 22 से 2020 बैच के लिए। अब बता देते हैं कि आपके लिए गुड न्यूज़ क्या है। गुड न्यूज़ ये है कि मैंने काफ़ी सारे कैंडिडेट्स से बात करी है, उन्हें कैपजेमिनी की जो है जो रिमेनिंग ज्वाइनिंग थी वो आ गई है, ठीक है। इसी के साथ साथ सबसे बड़ी बात यह है कि का, काफ़ी सारे कैंडिडेट्स मतलब वेट कर रहे थे, ठीक है, काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे, तो उन्हें रिमेनिंग ज्वाइनिंग के बारे में पता चल चुका है। इसी के साथ साथ अगर इन्फोसिस की बात करें तो इन्फोसिस का कल से first day of joining start होने वाला है जो कि 24 अक्टूबर 2022 है, जो कि एक वर्चुअल ऑनबोर्डिंग मीटिंग होगी। ये सब भी ठीक है। अब बात करते हैं क्या नवंबर से दिसंबर के फेज के बीच में आने के कितने कितने चांसेस है। देखिए मैं आपको बता दूं कि एमएनसी ने जो है वो फेजेस के टर्म में आपकी ज्वाइनिंग शेड्यूल कर दी है, ठीक है। फेजेस के बाद वो आपकी जो बैचेज होगी, ठीक है, या जैसे बी वन बैच हो गया, बी टू हो गया, बी थ्री हो गया, बी फोर हो गया, उसके अकॉर्डिंग वो यहाँ पर आपको ऑन बोर्डिंग या ज्वाइनिंग का अपडेट दे देंगे। तो मैं आप सभी से प्लीज़ यही कहूँगा कि आप अगर एमएनसी का वेट कर रहे हैं तो अभी प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है, काफ़ी सारे कैंडिडेट्स को मेल भी आने लग गए हैं, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट रोल्स के लिए भी प्रोसेस स्टार्ट हो गई है। तो ऐसा नहीं है कि मतलब आपकी ज्वाइनिंग नहीं आने वाली, आपकी ज्वाइनिंग अब आएगी, ज़रूर से आएगी, ठीक है। इतने टाइम से आप वेट कर रहे हैं तो बहुत जल्दी आपको अपडेट कभी भी आ सकता है। मतलब इसका ये वो शेड्यूल नहीं है, बस ये है कि हाँ वो अपडेट आपको उनके हिसाब से कभी भी दे सकते हैं। और एक बात, अगर आप इतने टाइम से वेट कर रहे हैं, आप चाहते हैं आप किसी ब्रांड को ज्वाइन करें, तो इस टाइप का वेट करना सही भी रहेगा। पर इतनी बार देखा गया है कि इस वेट के बीच में हम हमारी स्किल्स को अच्छा नहीं करते। तो आप सभी से मैं कहूँगा कि स्किल्स को आप ध्यान रखिएगा। और हाँ, आप काफ़ी लॉन्ग टाइम से वेट कर रहे हैं तो आपका फाइनली अब इंतज़ार ख़त्म होने वाला है, क्योंकि नवंबर से दिसंबर फेज के बीच में आने के बहुत बहुत चांसेस बनते हैं, ठीक है।
अब बात कर लेते हैं कि काफ़ी सारे कैंडिडेट्स मुझे बोल रहे थे कि जेंसी की एग्जाम लिंक तो आ जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है, जबकि वीडियो ऑलरेडी मैंने बनाई थी। अब देखिए दोस्तों, रिस्पॉन्स क्यों नहीं आ रहा है वो हमें नहीं पता है, व्यूज़ भी बहुत कम आते हैं, रिस्पॉन्स भी बहुत कम आता है, पर आप सभी के लिए हम इंपॉर्टेंट अपडेट्स की वीडियोस लाते हैं। फेक वीडियोस ज़्यादा चल रही है, कुछ भी नहीं बताएंगे उसमें और आप उसमें जाके मतलब सारी चीज़ें हो जाती है। पर यहाँ पर हमने जब आपको बताया कि breaking news major criteria exam link के लिए, उन्होंने बताया था कि रजिस्ट्रेशन लिंक उन्हीं कैंडिडेट के साथ शेयर्ड होगी जो कि स्कैन एंड अपलोड करेंगे बिलो मेंशन डॉक्यूमेंट को सिंगल पीडीएफ फाइल में। ये सारी चीज़ें मैंने आपको बार बार ये चीज़ें बताई है और प्रोफाइल इंफॉर्मेशन के बारे में बताया था, नहीं तो डिस्क्वालिफिकेशन हो जाएगा, the profile will be disqualified. तो ये जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स है हम आप सभी के लिए बनाते हैं। आप सभी से बस इतनी ही रिक्वेस्ट है कि वीडियोस को शेयर कीजिए जिससे कि कैंडिडेट्स को अच्छे से अच्छे अपडेट्स मिलेंगे। और डैम श्योर नवंबर से दिसंबर फेज में बहुत सारी ज्वाइनिंग ऑनबोर्डिंग होने के चांसेस हैं, ठीक है। तो आप अगर वेट कर रहे हैं तो टेंशन नहीं लेना है, दिवाली चल रही है, happy Diwali to all of you. Diwali वैसे कल है पर एडवांस में आप सभी को, एंड आप सभी के लिए अभी थोड़ी देर में एक गिफ्ट आने वाला है, दिवाली का गिफ्ट बहुत अच्छा है, उससे आप सभी के लिए एक अपॉर्चुनिटी के रूप में आप अप्लाई कीजिएगा। Thanks for watching the video.